नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। आज से सिपाही बहाली परीक्षा के लिए ई एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकेंगे अभ्यर्थी। उत्तर बिहार से गुजरने वाली आज एक दर्जन ट्रेनें रहेंगी प्रभावित। लालू प्रसाद की बढ़ी मुश्किलें तो तेजस्वी को मिली राहत। BPSC ने बढ़ाई कागजात सत्यापन की तिथि। भारत पाकिस्तान के बीच हुए मैच में बने कई अनचाहे रिकॉर्ड। उसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। आज से सिपाही बहाली परीक्षा के लिए ई एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकेंगे अभ्यर्थी। अगर आप भी उन लोगों में से हैं जिन्होंने इक्कीस हजार तीन सौ इक्यानवे पदों पर होने वाले सिपाही बहाली परीक्षा के लिए आवेदन किया था तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि आज यानी कि बारह सितंबर से चयन परिषद की वेबसाइट पर जाकर अपने ई एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। बता दें इसके अलावा इस परीक्षा को लेकर कैलेंडर भी जारी कर दिया गया है, जिसके तहत यह परीक्षा तीन दिन तक दो दो पालियों में चलेंगी, जिसमें से पहले दिन की परीक्षा एक अक्टूबर को आयोजित की जाएगी, तो वहीं दूसरे दिन और तीसरे दिन की परीक्षा सात अक्टूबर और पंद्रह अक्टूबर को आयोजित की जाएगी। मालूम हो कि इस परीक्षा के लिए गया को छोड़कर अन्य सभी सैंतीस जिलों में परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं। बता दें कि परीक्षा में शामिल होने वाले अभ्यर्थियों का बायोमेट्रिक अटेंडेंस और फोटोग्राफी भी सुनिश्चित किया जाएगा, ताकि अगले चरणों की परीक्षा में उनका मिलान किया जा सके। लालू प्रसाद की बढ़ी मुश्किलें तो तेजस्वी को मिली राहत। रेलवे में नौकरी देने के बदले जमीन और फ्लैट रजिस्ट्री कराने के मामले में तीन जुलाई को सी बी आई के द्वारा बिहार के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव के खिलाफ चार्जशीट दाखिल किया गया था, जिसको लेकर बीते आठ अगस्त को दिल्ली की राउज एवेन्यू कोर्ट में सुनवाई होनी थी, लेकिन सुनवाई को टालकर इसकी अगली तारीख बारह सितंबर यानी कि आज की तारीख निर्धारित की गई थी, लेकिन आज भी इस मामले पर होने वाली सुनवाई को टाल दिया गया और अब इस मामले पर अगली सुनवाई इक्कीस सितंबर को होगी। मालूम हो कि आज होने वाली सुनवाई में यह तय होना था कि चार्जशीट एक्सेप्टेबल है या नहीं। ऐसे में अगर कोर्ट तेजस्वी यादव के खिलाफ चार्जशीट स्वीकार कर लेता है तो तेजस्वी यादव को इस मामले में बेल लेना पड़ता, लेकिन इसी मामले को लेकर राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव की मुश्किलें बढ़ गई हैं। दरअसल सी बी आई के द्वारा इस मामले को लेकर Lalu yadav के खिलाफ केस चलाने के लिए गृह मंत्रालय से अनुमति मांगी गई थी, जिसे गृह मंत्रालय ने हरी झंडी दिखा दी है। बिहार में एक हजार के करीब पहुंची डेंगू मरीजों की संख्या। बिहार में डेंगू के मामलों में लगातार बढ़ोतरी होती जा रही है। बता दें कि अब तक राज्य में डेंगू के एक हजार के करीब मामले पहुंच चुके हैं। ऐसे में इसको लेकर स्वास्थ्य विभाग की ओर से सभी जिलों में विशेष अलर्ट जारी किया गया है। बता दें कि स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव प्रत्यय अमृत के द्वारा सभी जिलों के सिविल सर्जन, मेडिकल कॉलेज अस्पताल अधीक्षकों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग कर डेंगू को लेकर अपडेट लिया गया। वहीं जिलों से मिले आंकड़ों को देखते हुए उनके द्वारा स्वास्थ्य विभाग को निर्देश दिया गया कि वे नगर निगम के साथ मिलकर गहन रूप से लार्विसाइड का छिड़काव सुनिश्चित करें और फॉगिंग भी कराएं। उन्होंने बताया कि एक बार फिर से शुक्रवार को जिलों में स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों की टीम के द्वारा डेंगू से मामलों की समीक्षा के साथ मिशन परिवर्तन की समीक्षा करने की काम की जाएगी। इसके अलावा उन्होंने जिलों को प्लेटलेट्स की उपलब्धता बनाए रखने की भी निर्देश दी।
दारोगा को मिलने वाले Inspector रैंक में उच्चतर प्रभार की वरीयता सूची तैयार। बहुत जल्दी बिहार पुलिस के करीब एक हज़ार पुलिस अवर निरीक्षक यानी कि दारोगा को Inspector रैंक के उच्चतर प्रभार मिलने वाली है। बता दें कि इसके लिए वरीयता सूची तैयार कर ली गई और इसके साथ ही तीन दिनों के भीतर पुलिस पदाधिकारियों से इस पर आपत्ति मांगी गई है। इसके बाद दारोगा से Inspector रैंक के उच्चतर प्रभार का आदेश निर्गत किया जाएगा। बता दें इस बारे में पुलिस मुख्यालय के ए डी जी जितेंद्र सिंह गंगवार के द्वारा जानकारी दी गई है। उन्होंने बताया कि दो हज़ार नौ बैच में अलग अलग चरणों में दारोगा बहाली के पूर्णांकों में अंतर होने के कारण Inspector पद का उच्चतर प्रभार देने में देरी हो रही है। इसके कारण वरीयता सूची भी संशोधित कर दोबारा जारी कर दी गई है। उन्होंने बताया कि नई संशोधित वरीयता सूची पर तीन दिनों तक आपत्ति दर्ज कराई जा सकती है। मैट्रिक परीक्षा दो हज़ार पच्चीस के लिए रजिस्ट्रेशन की तिथि बढ़ी। अगर आप भी उन छात्रों में आते हैं जो बिहार बोर्ड मैट्रिक परीक्षा दो हज़ार पच्चीस में शामिल होने वाले हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा मैट्रिक परीक्षा दो हज़ार पच्चीस के लिए रजिस्ट्रेशन की तिथि को अठारह सितंबर दो हज़ार तेईस तक बढ़ा दिया गया है। यानी कि अब नौवीं कक्षा में पढ़ने वाले छात्र विस्तारित अवधि में दिनांक अठारह सितंबर दो हज़ार तेईस तक विद्यालयों के प्रधान द्वारा विलंब शुल्क के साथ अपना रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। मालूम हो कि पहले रजिस्ट्रेशन करवाने की अंतिम तारीख दस सितंबर दो हज़ार तेईस तक निर्धारित की गई थी। बता दें कि रजिस्ट्रेशन फॉर्म को बोर्ड की आधिकारिक website secondary dot Bihar board online dot com पर से डाउनलोड करके भरा जाएगा। ऐसे में अगर इस ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन और शुल्क जमा करने में किसी प्रकार की कोई परेशानी होती है तो सहायता के लिए हेल्पलाइन नंबर शून्य छह एक दो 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 तीन दो शून्य सात चार पर संपर्क किया जा सकता है। राजगीर में Vyas Kund की गर्म जल धारा सूखी। राजगीर में कुल बाईस कुंड और बावन धाराएं हैं जिनका अपना अपना धार्मिक मान्यता है। इन्हीं में से एक Vyas Kund जिससे गर्म पानी गिरता है वह सूख गया है। दरअसल Vyas Kund से गिरने वाला पानी बूंद बूंद होकर टपक रहा है या यूं कहें तो बंद हो गया है। वहीं इसके अलावा अन्य जल धाराओं के वेग में भी कमी आ गई है। बता दें कि ऐसे होने का मुख्य कारण अधिक बारिश न होने को बताया जा रहा है। हालांकि इस कारण को वैज्ञानिक तौर पर या आधिकारिक तौर पर सिद्ध नहीं किया गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि राजगीर के गर्म कुंडों में सप्तकर्णी गुफाओं से पानी आता है जो व्यवहार गिरी पर्वत पर स्थित भेलवाडोब तालाब है। मालूम हो कि इस पर्वत में कई तरह के औषधीय गुण है जिनमें से सोडियम, गंधक और सल्फर है, जिसकी वजह से पानी गर्म होकर विभिन्न जलधाराओं के माध्यम से कुंडों में गिरता है। कंटेनर में भरकर मंगाई गई विदेशी शराब की खेप। बिहार में पूर्ण रूप से शराबबंदी है, लेकिन इसके बावजूद भी आए दिन हमें इससे जुड़े मामले सुनने को मिलते रहते हैं। हालांकि इन पर नकेल कसने के लिए उत्पाद विभाग की ओर से जीतोड़ कोशिश की जा रही, लेकिन इसके बावजूद भी इन मामलों में कोई खास ज्यादा कमी देखने को नहीं मिल रही। उल्टा शराब तस्कर आए दिन शराब तस्करी के लिए नए नए तरीकों का निजात करते हुए पाए जा रहे हैं। बता दें कि ताजा मामला बिहार की राजधानी पटना के गर्दनीबाग थाना क्षेत्र का है, जहां अनिसाबाद गोलंबर के पास मद्य निषेध और पटना पुलिस के द्वारा गुप्त सूचना के आधार पर कार्रवाई करते हुए एक बड़े कंटेनर एच आर पाँच पाँच ए एम आठ दो छह सात से हरियाणा निर्मित विदेशी शराब की खेप बरामद की गई है। फिलहाल पुलिस के द्वारा जब्त कंटेनर से शराब तस्करों की जानकारी इकट्ठा करने में जुट गई है।
B P S C ने बढ़ाई कागजात सत्यापन की तिथि। अगर आप भी उन अभ्यर्थियों में से हैं जो बिहार शिक्षक भर्ती के लिए कागजात का सत्यापन करवाना चाहते हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि बिहार लोक सेवा आयोग के द्वारा शिक्षक अभ्यर्थियों के कागजात के सत्यापन के लिए तिथि को बढ़ाकर चौदह सितंबर तक कर दिया गया है, जो कि पहले बारह सितंबर तक निर्धारित था। ऐसे में अब वैसे शिक्षक अभ्यर्थी जिनका किसी कारण यह कार्य नहीं हो सका है वो संबंधित जिलों में तेरह और चौदह सितंबर तक सत्यापन करवा सकते हैं। मालूम हो कि इस बारे में आयोग की ओर से प्रेस विज्ञप्ति जारी कर जानकारी दे दी गई है। बता दें कि अभ्यर्थी अपने आवेदन में भरे अस्थायी पता के अनुसार ही जाकर सत्यापन करवाएं। उत्तर बिहार से गुजरने वाली आज एक दर्जन ट्रेनें रही प्रभावित। पूर्व मध्य रेल के मुख्य जनसंपर्क अधिकारी वीरेंद्र कुमार के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार समस्तीपुर मंडल के मुजफ्फरपुर पनिहवा रेलखंड के बघा वाल्मीकि नगर रोड स्टेशनों के मध्य दोहरीकरण कार्य के कारण उत्तर बिहार से गुजरने वाली एक दर्जन ट्रेनें आज रद्द रही, जिनमें गाड़ी संख्या एक पाँच दो एक एक दरभंगा अमृतसर जननायक एक्सप्रेस, गाड़ी संख्या एक पाँच दो एक दो अमृतसर दरभंगा जननायक एक्सप्रेस, गाड़ी संख्या शून्य पाँच शून्य तीन नौ नरकटियागंज गोरखपुर पैसेंजर स्पेशल, गाड़ी संख्या शून्य पाँच शून्य चार शून्य गोरखपुर नरकटियागंज पैसेंजर स्पेशल, गाड़ी संख्या शून्य पाँच शून्य नौ पाँच नरकटियागंज गोरखपुर पैसेंजर स्पेशल, गाड़ी संख्या शून्य पाँच शून्य नौ छः गोरखपुर नरकटियागंज पैसेंजर स्पेशल, गाड़ी संख्या शून्य पाँच चार चार नौ नरकटियागंज गोरखपुर पैसेंजर स्पेशल, गाड़ी संख्या शून्य पाँच चार पाँच शून्य गोरखपुर नरकटियागंज पैसेंजर स्पेशल, गाड़ी संख्या शून्य पाँच चार नौ सात नरकटियागंज गोरखपुर पैसेंजर स्पेशल और गाड़ी संख्या शून्य पाँच चार नौ आठ Gorakhpur Narkatiaganj passenger special train शामिल है। मैट्रिक में पहली बार होगी व्यावसायिक कोर्स की परीक्षा। बिहार बोर्ड की मैट्रिक परीक्षा दो हज़ार चौबीस के परीक्षा शेड्यूल में बदलाव करते हुए पहली बार व्यावसायिक कोर्स को शामिल किया जाएगा, जिससे कि परीक्षा पाँच दिनों से अधिक भी चल सकती है। बता दें कि वोकेशनल कोर्स के तौर पर सुरक्षा, beautician, retail management, automobile, tourism, electronics and hardware, beauty wellness और टेलीकॉम के विषय शामिल होंगे। मालूम हो कि इन वोकेशनल कोर्स की ली जाने वाली परीक्षा के लिए प्रश्न पत्र को बिहार बोर्ड के द्वारा ही तैयार किया जाएगा और रिजल्ट भी बोर्ड के द्वारा ही जारी किया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अब तक बिहार बोर्ड के द्वारा इंटर में ही वोकेशनल कोर्स की परीक्षा ली जाती थी, लेकिन अब बोर्ड के द्वारा मैट्रिक में भी पहली बार वोकेशनल कोर्स की परीक्षा आयोजित की जाएगी। मुख्यमंत्री की पहल के बाद भी B P S C और शिक्षा विभाग के बीच नहीं सुलझ रहा मामला। इन दिनों बिहार लोक सेवा आयोग और शिक्षा विभाग के बीच अभ्यर्थियों के दस्तावेजों के जांच के तौर तरीकों को लेकर विवाद खड़ा हो गया है। ऐसे में इस विवाद को सुलझाने के लिए आज बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा अपने मुख्यमंत्री आवास पर दोनों अधिकारियों को बुलाया गया था, जहां उन्होंने शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक और B P S C अध्यक्ष अतुल प्रसाद को आदेश दिया कि वे दोनों इस विवाद को खत्म करें और आपसी तालमेल के साथ आगे बढ़ें। उन्होंने कहा कि इस विवाद से जनता के बीच गलत संदेश जा रहा है, ऐसे में अहंकार छोड़ आपसी तालमेल से कार्य को करें। लेकिन मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार सी एम नीतीश के सामने इस दौरान के के पाठक और अतुल प्रसाद अपने अपने स्टैंड पर अड़े रहे और खुद को सही साबित करते रहे, जिससे कि सी एम नीतीश की बैठक का कोई नतीजा नहीं निकला।
जेडीयू के दूसरे दिन की बैठक आज जारी। बीते दिन बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा सीएम आवास में जदयू के जिलाध्यक्षों और प्रमंडलीय पदाधिकारियों के साथ बैठक की गई, जो कि करीब चार घंटे तक चली। वहीं आज भी यह बैठक जारी है, जहां वे दो हज़ार चौबीस में होने वाले लोकसभा चुनाव को लेकर पार्टी के साथ मंथन कर रहे हैं। बता दें कि बीते दिन हुए बैठक में सीएम नीतीश के द्वारा सभी जिलाध्यक्षों को यह टास्क दिया गया है कि उनकी सरकार के द्वारा जो भी काम किया गया है उसकी जांच वे गाँव गाँव जाकर लोगों के बीच करे। इसके साथ ही उन्होंने नेताओं को यह भी समझाया कि इंडिया का गठन क्यों हुआ है। उन्होंने जेडीयू नेताओं को चुनाव के लिए तैयार रहने का निर्देश दिया और साथ ही गठबंधन को जमीनी स्तर पर मजबूत करने की भी बात कही। बैठक के दौरान सीएम नीतीश ने जिलाध्यक्षों से उनके जिलों का फीडबैक भी लिया और जिलों में चल रहे पार्टी कार्यक्रमों की चर्चा भी की। इंडिया गठबंधन पर रविशंकर का हमला। आज यानी कि मंगलवार को बीजेपी सांसद रविशंकर प्रसाद के द्वारा विपक्षी दलों के गठबंधन इंडिया पर हमला बोलते हुए कहा गया है कि इंडिया का मुख्य एजेंडा सनातन धर्म को अपमान करना है। उनका एजेंडा साफ हो गया है कि वो सनातन धर्म का अपमान करने के लिए एकजुट हुए हैं। तमिलनाडु में डीएमके के शिक्षा मंत्री की टिप्पणी सामने आई है। उन्होंने कहा कि अंग्रेजी में एक कहावत है, the cat is out of the bag. उन्होंने जो सोचा था वह स्पष्ट हो गया है। भाजपा कांग्रेस पार्टी और इस इंडिया गठबंधन से पूछ रही है, क्या उन्हें किसी अन्य धर्म के देवताओं की आलोचना करने का अधिकार है? क्या उनमें साहस है? क्या वे ऐसा कर सकते हैं? वे अन्य धर्मों पर चुप रहते हैं, लेकिन खुले तौर पर सनातन का विरोध करते हैं। यह दर्शाता है कि वोट बैंक की राजनीति और सनातन का अपमान करने के लिए इंडिया बना है। ललन सिंह ने अपनी पार्टी के नेता को लेकर कहा, ये जब से विपक्षी दलों की इंडिया गठबंधन बनी है तब से बीजेपी के द्वारा लगातार सवाल पूछे जा रहे हैं, इस गठबंधन से प्रधानमंत्री का उम्मीदवार कौन होगा। वहीं अब इसको लेकर जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह के द्वारा अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर एक वीडियो शेयर किया गया है, जिसमें वे बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को प्रधानमंत्री पद का उम्मीदवार बताने के संकेत देते नजर आ रहे हैं। उन्होंने इस वीडियो में कहा है कि आप सभी ने एक ऐसा नेता इस देश को, बिहार को दिया है जो बिहार का नेतृत्व तो कर रहा है, लेकिन इसके अलावा आज पूरे देश का नेतृत्व करने के लिए खड़ा है। उन्होंने कहा कि यहाँ से वे विधायक रह चुके हैं, पांच बार सांसद रह चुके हैं, भारत सरकार में रेल मंत्री, कृषि मंत्री और परिवहन मंत्री रह चुके हैं, लेकिन आज तक किसी में इतनी साहस नहीं हुई कि नीतीश कुमार के कपड़े पर दाग दिखा दे। नीतीश कुमार ने पूरी ईमानदारी के साथ सेवा की है। उनका एक ही धर्म है और वह सेवा भावक का धर्म है। उनका मानना है कि जब तक इस गद्दी पर सार्वजनिक जीवन में है तो लोगों की सेवा करेंगे और कर रहे हैं। भारत पाकिस्तान के बीच हुए मैच में बने कई अनचाहे रिकॉर्ड। बीते दिन कोलंबो में खेले गए दो हज़ार तेईस एशिया कप के सुपर चार मुकाबले में भारत ने पाकिस्तान को दो सौ अट्ठाईस रनों से हरा दिया। भारत ने पचास ओवर में दो विकेट पर तीन सौ छप्पन रन बनाए थे। इसके जवाब में पाकिस्तान की टीम बत्तीस ओवर में एक सौ अट्ठाईस रन ही बना सकी। हालांकि पाकिस्तान के आठ विकेट ही गिरे, उसके दो खिलाड़ी चोटिल थे, इस वजह से उन्हें ऑल आउट दिया गया। लेकिन इन सबके बाद बीते दिन हुए इस मैच में कई अनचाहे रिकॉर्ड बन गए, जिनमें से बीते दिन पाकिस्तान को वनडे क्रिकेट के इतिहास में रनों के लिहाज से अपनी दूसरी सबसे बड़ी हार झेलनी पड़ी है। वहीं पाकिस्तान को वनडे क्रिकेट के इतिहास में भारत के खिलाफ अब तक की अपनी सबसे बड़ी हार का मुंह देखना पड़ा। इससे पहले साल दो हज़ार आठ में पड़ोसी मुल्क को टीम इंडिया के खिलाफ एक सौ चालीस रन से हार झेलनी पड़ी थी। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है कमलेश शर्मा, सतेंद्र शाह, नुन्नू गोलू कुमार, रंगीला भान प्रकाश, उमेश ऋषिदेव, मोहम्मद शकीर हुसैन, कपिल देव शाह, नौशद अंसारी, जितेंद्र ठाकुर, मोहम्मद फहीम, ममता कुमारी, बाबूलाल मरांडी, अभिमन्यु कुमार, राजकिशोर महतो। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, सी एम नीतीश को लेकर ललन सिंह के द्वारा दिए बयान की उन पर कोई दाग नहीं है और वे पूरी ईमानदारी के साथ लोगों की सेवा कर रहे हैं। इस पर आपकी क्या राय है? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार की तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।